नमस्कार, मैं CHANDAN KUMAR आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Arnav Group and Foundation में। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि ऊपर में ये जो दिया हुआ है हमारा यूट्यूब लिंक है, आप इसके ज़रिए भी हमारे वीडियो को सर्च करा कर देख सकते हैं, या आप Arnav Group and Foundation के भी नाम से हमारे वीडियो को सर्च करा करके देख सकते हैं। तो आज मैं बता दूं कि आज इस वीडियो के द्वारा हम क्या कौन सा टॉपिक्स कवर करेंगे। तो आज हम जो टॉपिक कवर करेंगे वो है Advance Filter. मैंने इससे पहले पिछले वीडियो में ऑटो फिल्टर के बारे में बताया था और आज हम Advance Filter के बारे में बताएंगे। Advance Filter के बारे में जानने के लिए बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो चलिए हम अपनी सीट्स की ओर चलते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि यहाँ पर आप जो सीट्स में देख रहे हैं कि हमने सीरियल नंबर दे रखी है, नेम दे रखे हैं, लोकेशन दे रखी है और कुछ प्रोडक्ट के नेम भी दे रखे हैं और उसकी क्वांटिटी और साथ ही उसके टोटल्स भी मैंने निकाल रखे हैं। तो हम लोग Advance Filter क्या करता है, Advance Filter किसी भी बड़े सीट्स में या छोटे सीट्स में किसी एक सेल्समैन की जानकारी हो अथवा नाम के जरिए, मतलब एक ही नाम के दो चार हो, आर से बहुत पर्टिकुलर नाम हो सकते हैं, उस नाम के जरिए भी हम लोग फिल्टर करा करके देख सकते हैं प्रोडक्ट डिटेल्स टोटल कितनी हुई है। ठीक है, तो चलिए हम चलते हैं अपने Advance Filter के कैसे यूज़ करते हैं बताता हूँ। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने हेडर को कॉपी करेंगे जो हमने यहाँ पर हेडर में दे रखे हैं, सीरियल दे रखी है, सीरियल नंबर, नेम, लोकेशन और प्रोडक्ट नेम, इन सभी को कॉपी करना है। आप कंट्रोल प्लस सी से भी कॉपी कर सकते हैं, या तो आप राइट क्लिक करके भी कॉपी कर सकते हैं, या तो आप यहाँ से भी कॉपी करा सकते हैं। कॉपी करा करके आप इसके बारे में डिटेल्स, प्रोडक्ट्स के बारे में डिटेल जहाँ निकालना चाहते हैं वो वहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद हमें अब चलने हैं Advance Filter में। तो हम लोग सबसे पहले यहाँ पर क्या करेंगे कि यहाँ पर देख रहे होंगे आप कि यहाँ पर कॉमा आ रही है, तो ये किसका इंडिकेशन है, ये हमारा इंडिकेशन है डेटा वैलिडेशन का। हमने पहले डेटा वैलिडेशन में आपको बताया था कि हम लोग डेटा वैलिडेशन में लिस्ट कैसे तैयार करते हैं, हमारे पिछले वीडियो में हमने बता दिया था। तो हमने जो लिस्ट तैयार किया है डेटा वैलिडेशन के द्वारा ही हमने लिस्ट को तैयार किया है। तो अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, Advance Filter के बारे में जानेंगे। तो हम लोग डेटा में आएंगे। डेटा में आने के बाद आपको यहाँ एडवांस और फिल्टर दोनों यहाँ ऑप्शंस मिल रहे होंगे। ठीक है, तो हम किसी भी नेम पे सिलेक्ट करके एडवांस पे जा सकते हैं। एडवांस में जाएंगे जैसे ही, तो आप देखेंगे यहाँ पर पहले filter in the list in place, मतलब इसका हो गया कि आप जो सीट बनाए हैं आप वहीं पर फिल्टर लगा सकते हैं। ठीक है, या तो दूसरी जो ऑप्शन है कॉपी टू अनदर लोकेशन, आप किसी और लोकेशन में भी निकाल सकते हैं। लिस्ट रेंज, जो हमने ये सीट बनाई है ये उसकी पूरी लिस्ट रेंज है। और क्राइटेरिया रेंज, क्राइटेरिया रेंज हम लोग जहाँ निकालना चाहेंगे वहाँ की यहाँ पर रेंज दिखाएंगे। तो जैसा कि देखिए हमने जैसे ही एडवांस पे क्लिक किया ये ऑटोमेटिक पूरे सीट को सेलेक्ट कर लिया है।
ठीक है, तो अब हमने निकालना है मान लीजिए लोकेशन वाइज। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अपने लोकेशन को यहाँ पर टाइप करेंगे। जैसे मैंने लोकेशन दिया ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, इस प्रकार से हमने दिया है। तो मान लो मुझे साउथ के हिसाब से निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर टाइप करेंगे equal to south S sorry equal to, आप यहाँ डबल इन्वर्टेड कॉमा लगाएंगे, फिर साउथ लिखेंगे S O U T H south और डबल इन्वर्टेड कॉमा से बंद करके एंटर करेंगे। ठीक है, हमें साउथ की जानकारी निकालनी है कि हमारे साउथ में कितने सेल्समैन हैं और कितने लोग काम कर रहे हैं किस प्रकार से। अब आते हैं हम लोग नेम में। हम लोग यहाँ पर जो अपनी सीट्स है उस सीट्स पे आएंगे। सीट्स पे हमने किसी एक नेम को सिलेक्ट कर लिया। करने के बाद आप एडवांस पे जाएंगे और जैसे ही आप एडवांस पे जाएंगे तो आपको यहाँ पर लिस्ट की रेंज दिख रही होगी। तो ये हमारे जो हमने बनाया टेबल इसकी रेंज है। अब क्राइटेरिया रेंज, क्राइटेरिया रेंज पूछ रहा है कि आपको निकालना कहाँ है, तो आप यहाँ पर इसको डिलीट भी कर सकते हैं या तो आप इसको यहाँ रहने दें। ठीक है, तो हम इसे डिलीट कर देंगे। डिलीट करने के बाद मुझे निकालना क्या है, तो यहाँ पर हमने जो हेडिंग दी है वापस से उसको सारे हेडिंग्स को हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे और डिटेल्स किस जोन की निकालनी है, साउथ जोन की, तो हम लोग साउथ को भी सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, और हम लोग ओके करेंगे। ठीक है, आप जैसे ही ओके करेंगे तो आप अपने लिस्ट में देखेंगे कि साउथ की पूरी डिटेल यहाँ पर आ चुकी है। साउथ में जो काम कर रहे हैं अनिल, पंकज, राजू, इतने सारे प्रोडक्ट्स सेल किए हैं और टोटल इतनी प्रोडक्ट्स आई है। ठीक है, यहाँ पर हमने क्या किया, फंक्शन लगाया। अब मान लीजिए कि मुझे किसी एक सेल्समैन की जानकारी निकालनी हो, आपका सपोज that कोई कंपनी के मैनेजर आया और वो बोल दिए कि वेस्ट जोन में देखो कि कितने लोग 10 से ज़्यादा या 15 से ज़्यादा मोबाइल सेल किए हैं, तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे। ठीक है, तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, जो हमने यहाँ रेंज दे रखी है तो उस रेंज में यहाँ पर equal to W E S T west करेंगे, डबल इन्वर्टेड कॉमा स्टार्ट करके क्लोज कर देंगे। ठीक है, डब्ल्यू ई एस टी और डबल इन्वर्टेड कॉमा क्लोज करके एंटर करेंगे। हमें क्या निकालना है, सपोज that मान लो माइक्रोमैक्स की निकालनी हो तो कितनी क्वांटिटी निकालनी है, 10 से एबव, तो हम लोग यहाँ निकालेंगे इक्वल टू 10। ठीक है, इक्वल टू 10। और एल जी की भी डिटेल निकालनी है तो हम लोग greater than equal to 10, suppose that Samsung की निकालनी हो तो ग्रेटर देन इक्वल टू 10, ये हम लोग ने फिक्स कर दिया। अब जानकारी निकालना है, हमें कैसे निकालना है, तो वापस से हम लोग सीट पे आ जाए और यहाँ पर क्लियर करेंगे तो हम लोग वापस उसी सीट पे आ जाएंगे। ठीक है, सीट पे आने के बाद हमने यहाँ पर अपनी रेंज दिखा दी है कि हमें क्या-क्या निकालना है। तो वापस चलते हैं हम लोग एडवांस पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको रेंज मिल जाएगी। इस बार हम क्या करेंगे, अनदर लोकेशंस पे अपने हिसाब से हम लोग निकालेंगे सीट्स के बारे में जानकारी, ठीक है। तो अभी क्या होगा, यहाँ पर हम लोग को रेंज दिखानी है, रेंज ऑटोमेटिक सेलेक्ट है, आप अगर नहीं तो फिर से भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो सपोज दैट हमने फिर से यहाँ से यहाँ तक की रेंज को सेलेक्ट कर दिया। सेलेक्ट करने के बाद हम लोग अनदर लोकेशन को दिखा रहे हैं, तो अनदर लोकेशन कहाँ, तो मान के चलो इसके नीचे वाले सेल पे हम लोग दिखा देते हैं सपोज दैट. तो इस रेंज को हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से यहाँ तक। सेलेक्ट करने के बाद आप ओके करेंगे। आप जैसे ही ओके करेंगे तो आपको यहाँ दिखेगा कि आपने वेस्ट में कौन-कौन से लोग हैं। देखिए सीरियल नंबर आ गए हैं, उनके नेम, लोकेशन सब कुछ आ गए हैं। तो वेस्ट में जो जो काम कर रहे हैं, राहुल, सुनील, गोलू, सोनू, ये सभी लोग वेस्ट में काम कर रहे हैं, ठीक है, और इतने सेल कर चुके हैं। तो ये था Advance Filter में। अब एक मैं दूसरे तरीके से भी बताता हूँ आपको। आते हैं हम अपने सेकेंड सीट में। सेकेंड सीट में क्या है कि मान लो मैंने यहाँ पर कुछ स्टूडेंट नेम दे रखी है, उसकी सब्जेक्ट नेम दे रखी है और उसकी क्या मार्क्स आए हैं वो भी मैंने दे रखा है, टोटल्स और मार्क्स। मुझे क्या करना है, यहाँ पर किसी भी सीट्स में किसी एक बंदे की जानकारी निकालनी है, या सपोज दैट एक एग्जांपल में ले ले कि कोई टीचर आया, टीचर आकर बोल दिया कि भाई मुझे पता नहीं पर्टिकुलर नाम, लेकिन आर के नाम से कोई बंदा है जिसकी मार्क्स मुझे जाननी है, ठीक है, टोटल मार्क्स या उसकी परसेंटेज जाननी है, बताओ मुझे कैसे पता चलेगा। तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, अपने रॉ हेडर को कॉपी करेंगे यहाँ से, ठीक है, इन सभी को कॉपी करके किसी एक जगह पेस्ट कर दो जहाँ आपको निकालना हो। सपोज दैट यहाँ निकालना है तो हम लोग यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद अब निकालना है किनका, किसी एक बंदे का। तो वो मान लो टीचर ने बताया आर से नाम शुरू है, तो हम लोग यहाँ पर उन्हीं को लेते हैं, इक्वल टू लगाएंगे। इक्वल टू लगाने के बाद डबल इन्वर्टेड कॉमा से डिनोट करेंगे और आर को हम लोग इंटू करेंगे। इंटू का साइन लगा करके डबल इन्वर्टेड कॉमा में क्लोज करेंगे। क्लोज करके एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद हम लोग क्या करेंगे कि उसी बंदा का जानकारी निकालना है जो 60 से एबव मार्क्स लाया हो। तो हम लोग क्या करेंगे, आ, हम लोग परसेंट यहाँ पर जा करके परसेंटेज में 60 पे यहाँ पर डालेंगे ग्रेटर देन इक्वल टू 60, कि जो 60 लाया हो या 60 से बराबर हो या 60 से ज़्यादा हो उसका ही मार्क्स यहाँ पर दिखे और उसी बंदे का नाम दिखे। हमने यहाँ रेंज दिखा दी। अब वापस से हम लोग क्या करेंगे, सीट पे चलेंगे। सीट पे जाने के बाद एडवांस में जाएंगे। एडवांस में जाने के बाद देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पर सीट को सेलेक्ट इसने कर लिया।
और सीट को सेलेक्ट करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, अपना रेंज यहाँ पर दिखाएंगे कि हमें निकालना क्या है। तो रेंज ऑलरेडी सेलेक्टेड होता है, लेकिन मैं फिर से भी सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो जो हमने यहाँ पर डाल रखी है इस रेंज को पूरी तरह से सेलेक्ट कर लेंगे हम लोग। सेलेक्ट करने के बाद आप ओके करेंगे। जैसे ही ओके करेंगे तो देखिए यहाँ पर डिटेल निकल के आ गया। इस पूरे सीट में राजू कुमार नाम का व्यक्ति है जो 70% लाया है, ठीक है, 70% यहाँ लाया है। लेकिन आप देखें कि इस सीट्स में और जो लोग हैं वो कितने लोग हैं जो से नहीं आए हैं। जैसे कि राहुल कुमार का देख लीजिए, ये 17% में है, रजत कुमार हैं, ये हैं 24%। मतलब इस सीट में जो राजू कुमार आए थे तो वो बिल्कुल सही थे कि वो 70% लाए हैं। और इसी प्रकार से आप Advance Filter का यूज़ करके आप किसी भी डेटा का जानकारी निकाल सकते हैं, चाहे वो, वो बड़ी सीट हो या छोटी सीट हो। मतलब बड़ी से बड़ी सीट में भी आप Advance Filter लगा करके किसी भी प्रकार के डेटा के जानकारी आप निकाल सकते हैं। ये ध्यान रखिएगा कि ऑटो फिल्टर और Advance Filter में खास अंतर मैंने बता दिया कि Advance Filter में आप मल्टीपल फंक्शन को यूज़ करा करके डेटा की जानकारी निकाल सकते हैं। और आप फिल्टर, ऑटो फिल्टर की बात करें तो ऑटो फिल्टर में आप मल्टीपल फंक्शन यूज नहीं कर पाते हैं, ठीक है। और Advance Filter में आप मल्टीपल फंक्शन, जैसे मैंने आप देखा कि मैंने मार्क्स को यहाँ पर परसेंटेज ऑफ मार्क्स जो मैंने निकाला, इसको भी यूज़ करके मैंने डेटा निकाल लिया, और किसी नाम के ज़रिए भी मैंने निकाल लिया, एक पर्टिकुलर नाम के वर्ड से मैंने निकाल लिया। और आप यहाँ पर भी देखें कि जैसे कि मैंने फर्स्ट सीट में मैं दिखाया था आपको कि वेस्ट और नॉर्थ जोन के ज़रिए मैंने यहाँ पर डिटेल्स निकाल रखी, और यहाँ पर मैंने आपको बताया कि जो 10 से ज़्यादा सेल करने वाले व्यक्ति है उनकी लिस्ट आ गई आपके सामने, जैसे कि राहुल थे, माइक्रोमैक्स। देखिए यहाँ सामने सामने साफ यहाँ दिख रहा है आपको कौन 10 से ज़्यादा निकालने वाले, उनके नंबर यहाँ पुट हैं। तो ये Advance Filter में का खासियत यही था कि आप किसी भी, भी रेंज में रहें, किसी भी डेटा में बड़ी से बड़ी सीट हो, वो 2000 की सीट हो या 5000 की सीट हो, उससे मतलब नहीं है। आप आसानी से Advance Filter को यूज़ करके उस पर्टिकुलर किसी जोन वाइज डिटेल निकाल सकते हैं, या कैंडिडेट के नेम वाइज डिटेल निकाल सकते हैं, या टोटल वाइज भी डिटेल निकाल सकते हैं, या उसकी कैपेसिटी के हिसाब से भी डिटेल आप निकाल सकते हैं। तो ये था Advance Filter के बारे में जानकारी। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।